प्रां क्रीं क्रों सः शनिश्चराय नमः।
सप्तधान्य का दान शनि होंगे शान। जी हाँ, आप देख रहे हैं धर्म, आपके साथ हूं मैं नेहा। आपने लोगों को हर शनिवार को शनि मंदिर में पूजा अर्चना करते हुए तेल, तिल, काला वस्त्र भी चढ़ाते हुए देखा होगा, लेकिन क्या कभी आपने ये सुना है कि सप्त धान्य के दान से भी शनि को आप शांत कर सकते हैं? जब आपको शनि के प्रकोप से छुटकारा ही नहीं मिलेगा बल्कि आपकी हर तरह की मनोकामना पूर्ण होगी। कैसे करें सप्तधान्य का दान, बताने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है राजकुमार शास्त्री जी। शास्त्री जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
प्रणाम।
जानेंगे हम उनसे पूजा का पूरा विधि विधान, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं कि क्या शनि को सप्तधान्य चढ़ाने के पीछे कहानी क्या है।
जय जय
आज आपकी मुट्ठी में होंगे शनि।
Shanidev, जय जय Shanidev, जय जय श्री
जैसा चाहेंगे वैसा वर देंगे शनि।
हितकारी।
नहीं दिखाएँगे कभी अपनी क्रूर दृष्टि।
श्री Shanidev भक्तन हितकारी। सूरज
पल भर में बदल देंगे अपने भक्तों की जिंदगी।
महतारी। सूरज के पुत्र प्रभु
शनि के कष्टों से छुटकारा पाने के लिए शनि की पूजा तो आप करते ही होंगे, शिला रूप में हो या फिर हो मूर्ति रूप में। कलयुग के देवता हर रूप में करते हैं भक्तों का कल्याण।
जय जय
अगर हम आपको ये कहें कि शनि के किसी भी मंदिर में उनकी पूजा भर कर लेना ही काफी नहीं है, शनि का हर रूप आपके कष्ट काट दे ये भी जरूरी नहीं है, तो इच्छा पूर्ति के लिए, दुखों का अंत करने के लिए आज हम आपको बता रहे हैं एक अचूक उपाय, जब आप केवल सप्तधान्य के दान से कर सकते हैं शनि को शांत।
श्याम अंक वक्र दृष्टि
सप्तधान्य यानी सात तरह के अनाज शास्त्रों में बताया गया है कि इच्छाओं की पूर्ति, Shanidev से वरदान पाने के लिए सप्तधान्य का दान रामबाण की तरह काम करता है। कहते हैं प्राचीन काल में एक बार स्वर्ग से गुजरते हुए देवऋषि नारद Shanidev से मिले। Shanidev को चिंतित देखकर नारद मुनि ने Shanidev से इसका कारण पूछा। तब Shanidev ने बताया कि कर्म फल के अनुसार इस बार परम तेजस्वी सप्तऋषियों पर अपनी दशा चलानी है। ये सुनकर नारद जी बोले, आप तो भक्तों की रक्षा करने वाले और वरदान देने वाले देव हैं। पहले सप्तऋषियों की परीक्षा लीजिए और जैसा परिणाम आए वैसा ही उनको फल दीजिए। तब Shanidev अपना रूप बदलकर सप्तऋषियों से भिक्षा मांगने पहुंचे और वहां पहुंचकर अपनी ही निंदा करने लगे। उनकी बात सुनकर सप्तऋषियों ने Shanidev रूपी साधु को समझाया कि शनि तो सभी को उसके कर्मों का फल देते हैं, वो तो सत्य के समर्थक और शिव के परम भक्त हैं, वो ईश्वर के निर्देशों का ही पालन करते हैं। Shanidev को सभी ऋषियों ने दक्षिणा, फल आदि के साथ एक एक तरह का धान्य भी दिया।
इस घटना के बाद Shanidev ने सप्त ऋषियों को अपने वास्तविक रूप में दर्शन दिए और वरदान दिया कि जो भी भक्त मेरा स्मरण करते हुए सप्तधान्य का दान करेगा, उस पर सदा मेरी कृपा बनी रहेगी।
मुक्तन की माल गले
तभी से भक्त सप्तधान्य का दान कर शनि के प्रकोप से छुटकारा ही नहीं पाते, बल्कि Shanidev से अपनी समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति का भी आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। लेकिन सप्तधान्य को दान करने का क्या है सही विधि विधान, जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। Aaj Tak ब्यूरो।
तो सप्त धान्य चढ़ाने की परंपरा कैसे शुरू हुई, किस तरह से इसकी पूजा अर्चना की जाती है, कैसे अगर हम धन लाभ चाहते हैं तब इसका प्रयोग करना चाहिए।
देखिए, धन लाभ के लिए जहां पर हम सप्तधान्य की बात करते हैं तो Shanidev की पूजा के लिए उनका चित्र, प्रतिमा आदि सबसे पहले स्थापित करना चाहिए और उसके बाद Shanidev का पंचोपचार से पूजन करना चाहिए, गंध अक्षत पुष्प आदि समर्पण करना चाहिए और उसके बाद कटोरी में हल्दी और काली मिर्च ये सारी वस्तुओं को रख करके अर्पण करना चाहिए और मिट्टी का एक दिया अखंड दिया के रूप में जला देना चाहिए और उसके बाद पात्र में सप्तधान्य मिश्रित करके और Shanidev के सामने स्थापित करें। सप्तधान्य के पात्र को धूप, दीप और तिलक आदि से उसका पूजन करें और जो मंत्र दे रहा हूं ये बड़ा ही सिद्ध मंत्र है, ओम ह्रौं ज्वल सम शनई स्वाहा। इस मंत्र का आपको बारह माला जाप करना है। माला के लिए अगर आप चंदन की माला का प्रयोग करें तो विशेष रूप से लाभकारी है। लाल रंग के आसन पर बैठ करके उस समय आपका मुख दक्षिण दिशा में होना चाहिए और मंत्र का जाप करें जो मंत्र मैंने आपको दिया है। मंत्र जाप के बाद Shanidev को प्रसाद में काले तिल और पुष्प ये समस्त वस्तुओं को अर्पण करना चाहिए और Shanidev की स्तुति करना चाहिए और मंत्र का निरंतर मानसिक रूप से आप जाप करते रहें। देखेंगे निश्चित रूप से Shanidev चूंकि धन के देवता हैं तो धन की प्राप्ति अवश्य होगी।
Shanidev धन के देवता हैं, ये तो आपने बता दिया, लेकिन किस तरह से विद्या की प्राप्ति के लिए सप्त धान्य का इस्तेमाल किया जाए ये अब बताइए।
देखिए, जहां विद्या की बात करते हैं तो उसके लिए जो विधान है कि Shanidev की पूजा के लिए उनका चित्र, प्रतिमा आदि सबसे पहले स्थापित करें और उसके बाद Shanidev का पंचोपचार पूजन करें। एक कटोरी में हल्दी, काली मिर्च अर्पण करें और काले रंग की एक झंडा, ध्वजा जो है वो घर पर स्थापित करें। पात्र में सप्तधान्य मिश्रित करके और Shanidev के सामने स्थापित कर दें। सप्तधान्य के पात्र में धूप, दीप और तिलक ये लगाएं और उसके बाद पंचामृत से भगवान Shanidev के का जो विग्रह है उसका पूजन करें और सप्तधान्य के छींटे उनको जो है दे दीजिए। अब जो मंत्र है इस मंत्र को समझें। ओम शं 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 अश्वेताय स्वाहा, ओम शं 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 अश्वेताय स्वाहा। इस मंत्र का आपको सात माला जाप करना है और जाप में के लिए आप लाल चंदन के जो लकड़ी का है माला, उसका प्रयोग करें। और भगवा रंग के आसन का अगर आप प्रयोग करें तो ये विशेष रूप से चूंकि भगवान Shanidev के गायत्री में भी भग भगवाय विद्महे ऐसा मंत्र आता है, तो पश्चिम दिशा की ओर मुख करके, चूंकि शनि की दिशा पश्चिम दिशा है, जाप करें और मंत्र जाप के बाद फलों का प्रसाद Shanidev को अर्पण करें, भक्तों में बांटें। इतना करने से केवल सप्तधान्य मात्र से ही Shanidev की कृपा अवश्य प्राप्त होगी और विद्या में उन्नति आरंभ हो जाएगी।
तो अब बात धन की हो गई, बात विद्या की हो गई, अब बात शत्रुओं की कर लेते हैं। अगर शत्रुओं ने घेरा हुआ है, शत्रुओं से छुटकारा पाना चाहते हैं, तब किस तरह से सप्तधान्य का इस्तेमाल हो?
देखिए, जहां शत्रु से, शत्रु की पीड़ा से मुक्ति की हम बात करते हैं, ऐसी स्थिति में Shanidev की पूजा के लिए उनका चित्र आदि प्रतिमा आदि स्थापित करें और उसके बाद पंचोपचार पूजन करें। एक कटोरी में हल्दी और काली मिर्च Shanidev के चरणों में स्थापित करें और Shanidev के चित्र के सन्मुख एक कटोरी में लौंग भर करके स्थापित करें। पात्र में सप्तधान मिश्रित करके और Shanidev के सामने सन्मुख स्थापित करें। सप्तधान के पात्र में धूप दीप और तिलक पूर्व की भांति उसी क्रम से करें और उसके बाद मीठा मीठा और धूप गूगल, ये सारी वस्तुओं का जो गूगल का धूप है वो जला दें। और जो आवाहन का मंत्र है वो समझें, ओम क्षौम सा शनये नमः। इस मंत्र का जाप लाल चंदन की माला से नौ माला करना चाहिए। काले रंग के आसन पर बैठ करके उस समय आपका मुख दक्षिण दिशा में होना चाहिए और मंत्र का जाप करें जो मंत्र मैंने आपको दिया है। और मंत्र जाप के बाद Shanidev को फलाहार अर्पण करें। कुछ भी आप फलाहार वस्तु बना करके अन्न का भोग ना लगाएं, ये ध्यान रखें। निश्चित रूप से आपके जो शत्रु हैं उनका वो आपके या तो मित्र बन जाएंगे अथवा स्वतः शांत हो जाएंगे।
चलिए अब बात शनि दोष की कर लेते हैं, तब किस तरह से पूजा का विधि विधान हो।
जी, जहां पर शनि दोष की हम बात करते हैं, Shanidev की पूजा के लिए उनका चित्र प्रतिमा सबसे पहले स्थापित करें पूर्व की भांति। पंचोपचार Shanidev का पूजन करें और एक कटोरी में हल्दी और काली मिर्च जो है रख रख करके उनके चरणों में स्थापित करें। Shanidev के चित्र के सामने एक नारियल, नारियल चूंकि Shanidev को बहुत प्रिय है, वहां Shanidev के चरणों में चढ़ाएं और पात्र में सप्तधान मिश्रित करके Shanidev के सामने स्थापित करें। सप्तधान का धूप दीप इत्यादि तिलक आदि से पूजन करें और Shanidev के विग्रह या चित्र को गेंदा के, काले गेंदे का पुष्प मिल जाए तो बेहद लाभकारी है, अन्यथा आप किसी भी गेंदा का पुष्प उनके चरणों में माला बना करके अर्पण करें। और जो मंत्र है ये समझें, ओम प्राम प्रीम प्रौम सह सौम्याय नमः।
इस मंत्र का आपने जाप करना है, लाल चंदन की माला में जाप करना है और इस मंत्र के जाप करने की संख्या पंद्रह माला है। पीले रंग के आसन पर बैठ करके उस समय आपका मुख पश्चिम दिशा की ओर होना चाहिए। मंत्र का जाप करें और मंत्र का जाप करने के बाद Shanidev को पेठे का प्रसाद अर्पण करें। निश्चित रूप से किसी भी प्रकार का शनि दोष अगर आपके जीवन में है, आपकी कुंडली में है, वो निश्चित रूप से दूर हो जाएगा।
हर कोई चाहता है कि उसकी निरोगी काया हो, रोग से ग्रस्त ना हो, असाध्य रोगों से कैसे छुटकारा पाएं, इस त, किस तरह से पूजा पाठ करें, ये बताइए।
जी, असाध्य रोगों से छुटकारा पाने के लिए Shanidev की पूजा के लिए उनका चित्र आदि सबसे पहले प्रतिमा स्थापित करें, पंचोपचार पूजन करें और पंचोपचार पूजन संपन्न करने के बाद एक कटोरी में हल्दी और काली मिर्च Shanidev के चरणों में चित्र के सामने स्थापित करें और Shanidev के सामने एक चौमुखा दिया जला दें और उसके बाद चौमुखा दिया स्थापित करें। पात्र में सप्तधान मिश्रित कर Shanidev के सामने स्थापित करें। सप्तधान के पात्र को धूप दीप तिलक आदि से पूजन करें और Shanidev के विग्रह या चित्र पर लाल रंग का वस्त्र ऊपर से उड़ा दीजिए और उसके बाद जो मंत्र है वो समझें, ओम क्षौम साह लोपाम नाय स्वाहा। पुनः मंत्र को समझें, ओम क्षौम साहा लोपाम नाय स्वाहा मंत्र की सात माला जाप करें लाल चंदन की माला में। गेहुए रंग के आसन पर बैठ बैठ करके उस समय आपका मुख पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए। मंत्र के बाद फलों का प्रसाद Shanidev को अर्पण करें, भक्तों में बांटें। निश्चित रूप से आपके शरीर में किसी प्रकार का कैसा भी रोग होगा, बीमारी से छुटकारा अवश्य मिलेगा।
हम बात कर रहे हैं किस तरह से सब धान्य का दान करने से शनि शांत हो सकते हैं, लेकिन अब शास्त्री जी हमारे दर्शकों को बताइए, लेकिन अगर अकाल मृत्यु हो कुंडली में, अकाल मृत्यु का नाश कैसे करें?
जी, अकाल मृत्यु का नाश करने के लिए जो मैं आपको बता रहा हूं, भगवान Shanidev की कृपा से अकाल मृत्यु का निवारण होता है। Shanidev की पूजा के लिए उनका चित्र आदि सबसे पहले स्थापित करें, उनका पंचोपचार पूजन करें और एक कटोरी में हल्दी और काली मिर्च भर करके Shanidev के चित्र के सामने स्थापित कर दें और एक कच्चा नारियल स्थापित करें। साथ में पात्र में सप्तधान्य मिश्रित करके Shanidev के सामने स्थापित करें और सप्तधान्य के पात्र को धूप दीप तिलक आदि से पूजन करें। Shanidev के विग्रह या चित्र पर भस्म अवश्य लगाएं, ये ध्यान रखना है। और मंत्र को ठीक से समझें, ओम शम व्योमनाय नमः। ओम शम व्योमनाय नमः मंत्र का लाल चंदन की माला से ग्यारह माला जाप करें और लाल रंग के आसन पर पूर्व की ओर मुख करके बैठ करके मंत्र का जाप करें और मंत्र के बाद मिठाई का प्रसाद अर्पण करें। आप देखेंगे निश्चित रूप से आपकी कामना Shanidev की कृपा से सिद्ध हो जाएगी।
और जिन लोगों के पास नौकरी नहीं है, रोजगार चाहते हैं, तो ऐसे में रोजगार प्राप्ति कैसे हो?
रोजगार प्राप्ति के लिए Shanidev की पूजा से बढ़िया और कोई दुनिया में उपाय नहीं है। Shanidev की पूजा के लिए उनका चित्र प्रतिमा आदि स्थापित करके पंचोपचार पूजन करें और एक कटोरी में हल्दी और काली मिर्च उनके चरणों में स्थापित करें Shanidev के, और Shanidev के चित्र के सामने तीन दिया जला करके और अखंड रूप से जलते रहें। पात्र में सप्तधान्य मिश्रित करके Shanidev के सामने स्थापित करें और सप्तधान्य के पात्र को धूप दीप तिलक आदि से पूजन करें। Shanidev के विग्रह पर पंचामृत के छींटे दें और मंत्र को समझें। जो मंत्र है, चूंकि सबसे बड़ी शक्ति मंत्र में है, ओम प्राम प्रीम प्रोम सम स्वाहा, इस मंत्र को ठीक से समझें और इसके बाद इस मंत्र का नौ माला आप जाप करें। नीले रंग के आसन पर उत्तर दिशा की ओर मुख करके बैठ जाएं और मंत्र का जाप करें। मंत्र के बाद जाप करने के बाद पंचमेवा का प्रसाद Shanidev को चढ़ाएं और देखिए किस प्रकार से जीवन में Shanidev की कृपा प्राप्त होती है। चमत्कारी परिणाम आपके सामने आने आरंभ हो जाएंगे।
और कई लोग ऐसे होते हैं जिनको मुकदमे काफ़ी परेशान करते हैं, वो अदालत के चक्कर लगाते रहते हैं, ऐसे में इन मुकदमों से कैसे मुक्ति पाएं ये बताइए।
मुकदमे चूंकि Shanidev स्वयं न्यायाधीश हैं, और यह भी बता दूं कि अगर कोई व्यक्ति जज न्यायाधीश बनता है वो Shanidev की कृपा के बिना ना तो बहुत अच्छा वकील बन सकता है और ना ही अच्छा न्यायाधीश बन सकता है। भगव-, सबसे पहले भगवान Shanidev का चित्र स्थापित करें, प्रतिमा स्थापित करें, पंचोपचार पूजन संपन्न करें और एक कटोरी में हल्दी और काली मिर्च स्थापित करके Shanidev जी के सामने अर्पण करें। सम्मुख गंगाजल और घिसा हुआ सफेद चंदन पात्र में स्थापित करें। पात्र में सप्तधान मिश्रित करके Shanidev के सामने स्थापित करें। सप्तधान के पात्र को धूप दीप और तिलक से पूजन करने के बाद और Shanidev के श्री विग्रह पर चित्र को कपूर और केसर ये सारी वस्तुएं भी आप अर्पण करें। और इसके बाद जो मंत्र है इस मंत्र को समझें। ओम प्राम प्रीम प्रौम सहा मूलाम नाय स्वाहा, इस मंत्र का सात माला जाप करें और पीले रंग के आसन पर दक्षिण मुख होकर के बैठ करके मंत्र का जाप करें। मंत्र के बाद फलों का प्रसाद अर्पण करें और व्रत शुरू कर दें। शनि का व्रत करना बेहद लाभकारी होता है। और व्रत के बाद जो है Shanidev को प्रणाम करके और दूध का सेवन करें, पेठा और दूध का सेवन करें, निश्चित रूप से सभी कार्यों की सिद्धि होगी।
तो जो चाहे कोई भी परेशानी हो उसका निवारण हो सकता है सप्तधान्य के इस्तेमाल से। आपने अलग-अलग तरीके तो Shanidev को शांत करने के लिए अपनाए ही होंगे, लेकिन सप्तधान्य भी इस्तेमाल करके देखिए, ये आपके जीवन में बदलाव ला सकता है। बहरहाल हमें दीजिए इजाजत, देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Aaj Tak.